दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है मौलिक अधिकारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो देखते हैं दोस्तों क्वेश्चनों को। क्वेश्चन नंबर एक, भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकारों का वर्णन संविधान में है। ऑप्शंस, अनुच्छेद 12 से 35, अनुच्छेद 5 से 11, अनुच्छेद 36 से इक्यावन, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा अनुच्छेद 12 से 35, क्योंकि 5 से 11 में दोस्तों नागरिकता है तथा 36 से इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्व हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के मौलिक अधिकार किस देश से लिए गए हैं? दोस्तों हमें बताना है मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है। Options USSR, USA, Canada, Ireland. तो दोस्तों इसका आंसर होगा यूएसए। मौलिक अधिकारों को अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? ऑप्शंस भाग थ्री, भाग टू, भाग फोर, भाग वन। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वह है भाग तीन। दोस्तों भाग तीन में, संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों को रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में संविधान में कितने मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं? Options six, seven, eight, nine. तो दोस्तों इसका आंसर होगा सिक्स। वर्तमान में जो संविधान में मौलिक अधिकार मिले हुए हैं उनकी संख्या है छः। मूल संविधान में इनकी संख्या सात थी दोस्तों, बाद में इनकी संख्या छः हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? अर्थात मौलिक अधिकार अधिकारों को हटाया जा सकता है किसके द्वारा? ऑप्शंस हैं प्रधानमंत्री, संसद, सुप्रीम कोर्ट या फिर राष्ट्रपति। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो राष्ट्रपति होगा। आप सभी जानते हैं कि आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति के द्वारा मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है। केवल अनुच्छेद 20 तथा 21 को छोड़कर अन्य सभी मौलिक अधिकार निलंबित हो जाते हैं दोस्तों आपातकाल के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? ऑप्शंस संसद, राष्ट्रपति, न्यायपालिका, मंत्रिमंडल। तो दोस्तों इसका आंसर होगा न्यायपालिका। दोस्तों जब किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो न्यायपालिका रिट जारी करती है उसके मौलिक अधिकारों का संरक्षण करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है। यानी दोस्तों मूल अधिकारों में जो संशोधन किया जाता है उसकी जो शक्ति है वो किसे प्राप्त है? ऑप्शंस राष्ट्रपति, संसद, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। दोस्तों, इसका जो आंसर है वो है संसद। संसद के द्वारा विशेष बहुमत से मौलिक अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन अनुच्छेदों में समानता का अधिकार दिया गया है? अनुच्छेद चौदह से अठारह, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, अनुच्छेद तेईस से चौबीस। तो दोस्तों, इसका जो आंसर है वो है अनुच्छेद चौदह से अठारह। चौदह से अठारह में समानता का अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह। इसका जो आंसर है दोस्तों वो है अनुच्छेद सत्रह। फोर्थ इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद चौदह से अठारह, उन्नीस से बाईस, तेईस से चौबीस या फिर पच्चीस से अट्ठाईस। तो दोस्तों, स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? ऑप्शंस, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस। दोस्तों, इसका आंसर है अनुच्छेद उन्नीस। उन्नीस के अंतर्गत प्रेस की स्वतंत्रता को रखा गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? ऑप्शंस, अनुच्छेद अट्ठाईस, अनुच्छेद इकतीस, अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद पच्चीस। दोस्तों, अनुच्छेद बत्तीस इसका राइट आंसर होगा। अनुच्छेद बत्तीस को ही संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है। और दोस्तों, अनुच्छेद बत्तीस को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की हृदय तथा आत्मा कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मौलिक अधिकारों के अंतर्गत नहीं आता। संपत्ति का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। दोस्तों, हमें बताना है इनमें से कौन मौलिक अधिकार नहीं है। तो दोस्तों, इसका आंसर होगा संपत्ति का अधिकार, क्योंकि संपत्ति का अधिकार एक कानूनी अधिकार है दोस्तों। तो फर्स्ट इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संपत्ति का अधिकार वर्तमान में कौन सा अधिकार है? कानूनी अधिकार, मौलिक अधिकार, नैसर्गिक अधिकार, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, अभी बताया था हमने, कानूनी अधिकार है संपत्ति का अधिकार। पहले ये मौलिक अधिकार था, बाद में से कानूनी अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में है? ऑप्शंस, अनुच्छेद 301, अनुच्छेद 31, अनुच्छेद उन्नीस एक, अनुच्छेद 300 का। तो दोस्तों, इसका जो आंसर है वो फोर्थ इसका राइट आंसर है, अनुच्छेद 300 का में संपत्ति का अधिकार रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मताधिकार कौन सा अधिकार है? राजनैतिक अधिकार, नागरिक अधिकार, आर्थिक अधिकार, कानूनी अधिकार। तो दोस्तों, मत का जो अधिकार होता है वो एक नागरिक अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संपत्ति के अधिकार को कौन से संशोधन द्वारा समाप्त किया गया? दोस्तों, अभी हमने जो संपत्ति के अधिकार का क्वेश्चन देखा था, हमें बताना है वो किस संशोधन के द्वारा समाप्त किया गया। चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा, सोलहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयासी द्वारा, इकतीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिहत्तर द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, इसका जो आंसर है वो है चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार में संशोधन किया गया और इसे समाप्त कर दिया गया और इसे कानूनी अधिकार बना दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया? केशवानंद भारतीवाद, गोलकनाथवाद, सज्जनवाद, कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों केशवानंद भारतीवाद 1973। इसी के बाद संसद को मौलिक अधिकार में संशोधन का अधिकार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 से 14 वर्ष के बच्चों की निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? ऑप्शंस, अनुच्छेद 21 ए, अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद 36, अनुच्छेद 25। दोस्तों इसका आंसर होगा अनुच्छेद 21 ए। दोस्तों इसे छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकार बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों को लागू करने का दायित्व किसका होता है? हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का, दोनों का, राष्ट्रपति का। दोस्तों इसका आंसर आएगा दोनों। हाई कोर्ट तथा सुप्रीम कोर्ट दोनों की ही जिम्मेदारी होती है कि मौलिक अधिकारों का संरक्षण करें और उन्हें लागू करें। Option question number twenty one, किस अनुच्छेद में उपाधियों का अंत वर्णित है? ऑप्शंस हैं अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 18। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 18। अनुच्छेद 18 के द्वारा उपाधियों का अंत बताया गया है। क्वेश्चन नंबर 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? ऑप्शंस 14 से 18 में, 19 से 22 में, 25 से 28 में या फिर 23 से 24 में। तो इस, इसका आंसर होगा दोस्तों 23 से 24। दोस्तों 23 में मानव तस्करी और बलात्श्रम के बारे में बताया गया है और अनुच्छेद 24 में बाल मजदूरी कम चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को जोखिम कार्य में नहीं लगा सकते, इसके बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने वर्ष से कम आयु के बालकों को कारखानों या जोखिम के कार्यों में नहीं लगाया जा सकता है? चौदह से कम, बारह से कम, सोलह से कम, अठारह से कम। दोस्तों अभी हमने देखा था, इसका आंसर फर्स्ट सही हो जाएगा, चौदह से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, परमादेश। दोस्तों इसका जो आंसर है वो है बंदी प्रत्यक्षीकरण। फर्स्ट इसका राइट आंसर है। दोस्तों बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति अगर गिरफ्तार किया जाता है तो उसे 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना होता है। क्वेश्चन 25, किस अनुच्छेद को भीमराव अंबेडकर ने संविधान की हृदय तथा आत्मा कहा है? दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ऑप्शंस, अनुच्छेद 25 को, अनुच्छेद 21 को, अनुच्छेद 18 को या फिर अनुच्छेद 32 को। दोस्तों इसका जो आंसर होगा वह अनुच्छेद 32, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इसी को दोस्तों भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान की हृदय तथा आत्मा बताया है। तो दोस्तों ये थे संविधान के मौलिक अधिकारों के महत्वपूर्ण प्रश्न। धन्यवाद दोस्तों।